किसान आंदोलन में आपने बीजेपी का साथ दिया, इस्तीफा नहीं दिया, आपको लगता है कि उसका नुकसान ज़्यादा हो गया आपको, और इसीलिए 2024 के लोकसभा चुनाव में आपके 10 उम्मीदवारों को 2 लाख वोट नहीं मिले?
बिल्कुल बिल्कुल हुआ।
और आप 15 से 1% वोट पर आ गए।
मैं बोल तो रहा हूं, हुआ मेरे को। आज गांव में जाते एक आम धारणा ये है कि इस्तीफा दे देता तो मुख्यमंत्री बन जाता। क्या वो धारणा, चौधरी देवीलाल जी की वो बात जो वो कहा करते थे कि समझाना राजनीति में मुश्किल है, बहकाना आसान है, उसको पूरा नहीं करती। मैंने फार्मर्स के लिए बहुत कदम उठाए। आज haryana में ओले गिर जाते हैं, तीस दिन में मुआवजा खाते में आ जाता है। पिछली बार फ्लड आई, पहली बार पॉलिसी बनी कि यमुना का सिल्ट जिसके खेत में आया उस किसान को उसको बेचने की माइनिंग से अलग परमिशन दी गई और पैसा भी किसान के खाते में गया।
हम्म।
मगर ये चीज़ें हैं एरिया स्पेसिफिक, और हम इसका पूरा जो प्रचार हो सकता था, मेरे पास कोई बीजेपी कांग्रेस की तरह अमला तमला तो नहीं है कि पूरे दिन इन चीज़ों को प्रचार करे अलग-अलग तरह के मीडिया पर।
हम्म।
हम प्रचार नहीं कर पाए, मगर जनता समझेगी, आज नहीं तो कल समझेगी।
लेकिन पहलवान आंदोलन में के वक्त भी आपने इस्तीफा नहीं दिया। जवान किसान पहलवान अगर सबसे बड़ा मुद्दा haryana में बन रहा है तो लोग ये भी पूछ रहे हैं। अब दीपेंद्र हुड्डा आपकी सीट पर गए, वो कह रहे हैं कि आप, अ, उचाना कलां सीट भी आपके लिए मुश्किल होगी। अब स-, दोनों तरफ से अब आप पर अटैक हो रहा है क्योंकि आपकी 10 सीट पिछली बार निर्णायक रही। उनको लग रहा है अगर फिर चाबी वाला एक्टिव हो गया, चाबी आपका चुनाव चिन्ह है, तो मुश्किल होगी।
अंजना जी, मैं दीपेंद्र की तरह तो नहीं हूं जिसके पिता ने पूरी कांग्रेस का सत्यानाश कर दिया कि बेटा पार्लियामेंट में राज्यसभा में पहुंचे। पिछले दस साल में बारह राज्यसभा के चुनाव हुए, कांग्रेस एक जीती, वो दीपेंद्र हुड्डा की। ऐसा क्या हो गया कि अजय माकन हार गए? ऐसा क्या हो गया कि कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष के आदेश बाद भी आर के आनंद चुनाव हार गए, शाही बदल गई, इस बार एक वोट कैंसिल हो गया। तो मुझे वो गणित राजनीति का नहीं आता कि पुत्र मोह में बाप ने सारी कांग्रेस को खत्म कर दिया। और क्या आज हालात कुमारी शैलजा के हैं, किस तरह की टिप्पणी कांग्रेस की रैलियों में उनके लिए करी जाती है, मुझे नहीं लगता कि उस संगठन के अंदर आज कोई सोचे। और केवल मात्र कुमारी शैलजा ही नहीं, अभी वीरेंद्र सिंह जी ने, आप उचाना की बात कर रहे हैं, क्या महिलाओं के लिए शब्द यूज करे हैं कि भांज हो जाती है। जेपी क्या कहता है कि पाउडर लिपस्टिक लगा के आती है। आप लोग ये चीज तो नहीं लेकर चल रहे कि कांग्रेस के अंदर महिलाओं के प्रति सोच विचार क्या है। और तो और कांग्रेसियों की सोच, जिनको ये भूपेंद्र दीपेंद्र ने बाबू बेटों ने टिकट दिलाई है, आप इनकी सोच देखिए। गोगी इनका एमएलए है असंध से, क्या बोलता है, पहले मेरा घर भरूंगा, फिर परिवार का भरूंगा, फिर औरों का भरूंगा। ऑन रिकॉर्ड है।
कुणाल बादू जो भूपेंद्र हुड्डा का दामाद है, डॉटर मैरिड है, आज झज्जर में क्या बोलता है कि हाँ कांग्रेस का शासन आ रहा है, रोहतक और झज्जर की सरकार बन रही है। इसका मतलब तो 20 जिले इस प्रदेश के पहले की तरह अछूते रहेंगे, डेवलपमेंट फोकस तो दो ही जगह रहेगा। और ये तो जो haryana कवर करता है, मुझे खुशी है अशोक जी बैठे हैं, ये मेरा इंटरव्यू करने आए 20 दिन पहले, और 20 दिन पहले जब इनने आकर मेरे आगे माइक रखा, उससे पहले एक चीज़ बोली, कहते सड़कें बहुत अच्छी होगी, क्योंकि ये नरवाना के रहने वाले हैं, इनको वो दिन याद है कि जैसे ही रोहतक का लाखन माजरा ख़त्म होता था, फोर लेन सड़क सिंगल लेन हो जाती थी। आज haryana में ये भेदभाव तो नहीं हुआ। उनतीस हज़ार किलोमीटर रोड इंफ्रास्ट्रक्चर हमने साढ़े चार साल में ठीक करवाया है। मेरे से पिछली गवर्नमेंट बीजेपी की थी तेरह हज़ार किलोमीटर था, उससे पिछली कांग्रेस की थी नौ हज़ार किलोमीटर था। ऐसा दुष्यंत के पास क्या आया कि उनतीस हज़ार किलोमीटर रोड नेटवर्क को हम एक छोटे टाइम के अंदर पूरा करवा पाए। विजन था, विजन फुलफिल किया। और जहाँ आप पहलवान की बात करते हैं, पहलवान आंदोलन में मेरे इस्तीफे का औचित्य ही नहीं बनता। पहलवानों का आंदोलन दिल्ली पुलिस ने टैकल किया। पहलवान जिस फेडरेशन के विरुद्ध लड़ रही थी वो फेडरेशन haryana में रजिस्टर्ड नहीं है, wrestling federation of India Delhi में रजिस्टर्ड है। और जिस अध्यक्ष के विरुद्ध लड़ रही थी वो बीजेपी का बिहार का, बिहार के बॉर्डर की जो सीट पड़ती है वहां का सांसद है।
यूपी।
और उस समय भी मैंने कहा था कि there should be a fair investigation, Supreme Court ने आदेश दिए।
वो बेटी तो haryana की है ना, मतलब देखिए आज बबीता फोगाट यहाँ पर मौजूद है।
आज अंजना जी, एक आप दीपेंद्र को छोड़ दीजिए, मैं, मैं, मैं आज उसके पिताजी,
आपने दीपेंद्र जी की बात की कि वो राज्यसभा, सुनिए सुनिए, राज्यसभा भेज, महावीर जी जो ताऊ हैं इनके, वो कह रहे थे, मतलब विनेश जी के, वो ये कह रहे थे कि जब राज्यसभा उनको भेजना था तब तो भेजा नहीं, लेकिन अब वो कांग्रेस पार्टी के टिकट पर चुनावी मैदान में सामने खड़ी हैं।
चलिए आपके पास कभी विनेश आए ये पूछ लेना, जब उसकी नी का ऑपरेशन हुआ था आज से पाँच साल पहले, जब उसकी मदद किसने करी थी? सिर्फ एक ऑर्गेनाइजेशन थी, इंडियन नेशनल स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन, जो हमारा छात्र संगठन है। बच्चों ने कॉलेजों में पाँच लाख रुपए इकट्ठे कर कर दिए थे। उस टाइम दीपेंद्र कहाँ था? मैं तो सिर्फ पूछना चाहता हूं, आज जो लोग आए हैं आगे, पॉलिटिक्स में सबको आना चाहिए, पॉलिटिकल दंगल अलग है, राजनीति का दंगल अलग है। वहां, वहां वन टू वन लड़ाई होती है, यहां दो लाख वोटर के सामने जाकर उनका विश्वास जीतने की लड़ाई होती है, बहुत अंतर होता है।
दुष्यंत जी, आप अभी दीपेंद्र हुड्डा पे, भूपेंद्र हुड्डा पे आरोप लगा रहे थे कि उन्होंने पूरी कांग्रेस haryana में साफ कर दी। यही आरोप तो आपके चाचा और दादा लगा रहे हैं कि आपने चौधरी देवीलाल की बनाई पार्टी को साफ कर दिया, तोड़ दिया।
हिमांशु जी, किसी व्यक्ति ने मेरे से आप ही के चैनल के आज से पंद्रह दिन पहले यही सवाल पूछा था और मैंने जब कहा था कि Abhay Singh Chautala is a non serious politician, मैंने पार्टी नहीं छोड़ी। अगर इंडियन नेशनल लोकदल के पास कोई एविडेंस है कि Dushyant Chautala रेजिग्नेशन लेटर देकर गया, सुनो तो सही, मेरे को पार्टी से निष्कासित किया गया।
वो कह रहे तोड़ दिया आपने।
उस समय के स्टेट प्रेसिडेंट जो आज कांग्रेस का थानेसर से कैंडिडेट है अशोक अरोड़ा ने, उसके बाद दिग्विजय सिंह को किया गया, उसके बाद चौधरी ओम प्रकाश चौटाला के सिग्नेचर बिना डॉक्टर अजय सिंह चौटाला को निष्कासित किया गया पार्टी से। दो दिन बाद तिहाड़ जाके वहां साइन करा के लाए गए। उसके बाद भी डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी ने ये नहीं कहा कि I want to claim myself as a leader of INLD. उनने मीटिंग करी, सत्रह नवंबर तारीख थी दो हज़ार अठारह की, और ये कहा कि नए झंडे डंडे के साथ शुरुआत करेंगे। अरे हमने कहाँ तोड़ दी? हमने तो नया झंडा, नया डंडा, चाबी का चुनाव चिन्ह भी नहीं था। आपको हैरानी होगी, लोकसभा में गए थे, चप्पल का चुनाव चिन्ह था, हाथ में चप्पल लेके चला करते थे और खुशी के साथ चला करते थे।
वैसे सहयोग है या प्रयोग है कि चाबी का चुनाव चिन्ह आपको मिला और चाबी की भूमिका में आप haryana में रह गए?
मैं तो मानता हूं बहुत अच्छा चुनाव चिन्ह मिला।
वो कह रहे
और ये चाबी, आज तो haryana की आप चर्चा करते हो, हम इतनी मेहनत करेंगे देश की चाबी बनेगी, बिल्कुल बनेगी।
देश की चाबी बनी, मतलब उसमें तो आपको खैर देखना पड़ेगा किधर जाना है, लेकिन वो कह रहे
आप, आप अगर इतिहास उठाएंगे उन्नीस से उन्नीस सौ सत्तर के दशक से लेके दो हज़ार का दशक ऐसा था कि तीस साल में haryana पंजाब की सहमति के बिना देश की सरकार नहीं बनती थी।
हम्म,
क्यों नहीं हम वो दौर ला सकते?
हम्म, लेकिन फिर अस्थिरता भी तो नहीं होनी चाहिए। मैं अगले प्रश्न पर आ रही हूं। वो देखिए कांग्रेस,
आप, आप फिर मेरी क्रेडिबिलिटी अस्थिरता की बात करते, मैं कैसे अस्थिर हूं?
आप तो एक टैक्टिक से चले ना, छह महीने पहले आपने सरकार से समर्थन लिया, आप खींचा अलग। अब सुन, सुनिए सुनिए सुनिए, आप अलग हुए ना सरकार से।
मैंने नहीं खींचा, आप अपने फैक्ट्स करेक्ट करिए, अलग नहीं हुए
अच्छा चलिए एक चीज है,
नहीं नहीं उनको
ना, मैंने रिजाइन किया ना मैंने एनडीए छोड़ी।
सर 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 दुष्यंत जी,
एनडीए ने फैसला लिया मुख्यमंत्री बदलेंगे, पूरी सरकार मुख्यमंत्री के रेजिग्नेशन के बाद गई, नया मुख्यमंत्री आया, हमने कहा हम सहयोगी नहीं बनेंगे।
हाँ, यही सवाल है कि क्या ये सोची समझी आपकी स्ट्रैटेजी थी बीजेपी के साथ? सुनिए पूरा प्रश्न तो सुनिए, क्योंकि यहाँ पर अलग अलग फैक्शंस वो चाहते हैं कि 20 से 21 फीसदी जो दलित वोट है वो बटे, और इसीलिए आपने आजाद समाज पार्टी से यहाँ पर अलायंस किया है, जिससे आप दलित फैक्शन अगर कांग्रेस का टूटता है तो बीजेपी को आपको फायदा होगा। ये कांग्रेस का आरोप है, इस पर आपका जवाब।
दो महीने पहले सारे मेरे को जाट कहते थे, अब आजाद आ गया तो हमें दलित जोड़ दिया जाता है। आप ये क्यों नहीं देखते कि हम दोनों छत्तीस साल के हैं? आप युवा क्यों नहीं सोचते? आज पचपन परसेंट वोटर haryana का यूथ है, क्या उनको विजन नहीं मिल रहा?
क्या आपने अभी तक हमारा मैनिफेस्टो पढ़ा है कि सिर्फ हमने जाट या एससी की बात करी है या किसान या एससी की बात करी है? आप आने तो दीजिए मैनिफेस्टो।
अभी तो।